बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है, जो ज्यादा भगवान का पूजा पाठ करता है, वही सबसे ज्यादा दुखी होता है, जबकि कोई नास्तिक आदमी जो भगवान को नहीं मानता, कभी पूजा पाठ नहीं करता, कभी संतों का संग नहीं करता, वह सबसे ज्यादा सुखी जीवन जीता है यह सब चीजे देखकर कभी कभी तो ऐसा लगता है कि भगवान ही गलत है भगवान का न्याय ही गलत है यह कोई कहानी नहीं है ऐसा हर किसी के साथ होता है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को इसके पीछे के कारण के बारे में बताने वाले हैं भगवान श्रीकृष्ण ने स्वय इसका उत्तर दिया है। आखिरी ज्यादा पूजा पाठ करने वाले लोग दुखी और परिशान क्यों रहते हैं। इसका उत्तर भगवान श्रीकृष्ण ने श्रीमत भागवत गीता के माध्यम से बड़ी स्पश्टता के साथ बताया है। तो चलिए फिर शुरुवात करते हैं। नमस्कार दोस्तों धर्मा वचन चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रस्तुती। दोस्तों बात द्वापर युग की है जब भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच समबाध हो रहा था। तब अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा की कि माधव जो लोग ज्यादा पूजा पाठ करते हैं वह ज्यादा तर दुखी और परेशान रहते है इसके पीछे क्या कारण है जबकि जो लोग भगवान का नाम भी नहीं लेते भगवान का स्मरण बिलकुल भी नहीं करते और हमेशा गलत कार्य में लिफद रहते हैं उन लोगों को मैं सुखी देखता हूँ इसके पीछे का रहस्य मुझे समझाने का प्रयास करें तब भग भगवान श्री कृष्ण ने एक छोटी सी कहाने के माध्यम से अर्जुन को इसका उत्तर दिया। आईए जानते हैं उस छोटी सी कहाने के बारे में दोस्तों। एक गुरु के दो शिश्य थे, दोनों ही पढ़े लिखे विद्वान थे। दोनों में फर्क सिर्फ इतना था कि एक भगवान को मानने वाला था और दूसरा भगवान को नमानने वाला नास्तित था। एक ऐसा था जहां पर भगवान की कथा होती थी, जहां सत्संग होता था, जहां भजन होता वहां दोड़ के चला जाता और भगवान की पूजा पाठ करने लगता। दूसरा शिष्य इन सब चीजों से काफी दूर था, वह शराब पान भी करता था, विश्याओं के साथ गमन करता था, सारी बुरी आत्तें दूसरे शिष्य में थी, एक दिन क्या हुआ, एक शिष्य शराब पी कर अनाप शनाप बोलते हुए रास्ते में पैदल चलते हुए अ को बताता है, मुझे आज पैसों से भरी बैक की थैली मिल गई, मेरा जीवन सफल हो गया, इन पैसों से अपने जीवन की आवश्यक्ताओं की पूर्ती करूंगा, वहीं दूसरा मित्र मंदिर से भजन करते हुए अपने घर को जा रहा था, अचानक उसकी पैर में एक बड़ी क काटे चुग जाती है, रक्त निकलने लगता है, ठीक उसी समय दूसरा शिश्य भी वही पहुचता है, और हस्ते हुए उसको बोलने लगता है, क्यों तुम ही हो ना जो सबसे ज्यादा पूजा पाठ करते हो भगवान का, भजन करते हो क्या दिया तुम्हारे भगवान ने मुझे देखो मैं कभी मंदिर नहीं गया, और ना ही मैंने कोई भी काम अच्छा किया, मेरे घर में भगवान का मंदिर भी नहीं है, मैंने कभी अपने घर में सत्यनारायन का कथा नहीं कराया, भगवान के सामने कभी माथा नहीं टेका, फिर भी मैं कितना संपन हूँ, अमी नहीं मन विचार किया हां यह तो सच बोल रहा है मैं कितना पूजा करता हूं और वह कुछ नहीं करता फिर भी कितना सूखी है इतना सोचते हुए वह अपने गुरू के पास चला जाता है और यही प्रश्न गुरू से करता है गुरू जी मुस्कुराते हुए बोले भगवान जो करते हैं अच्छे के लिए ही करते हैं जिसकी जैसी योग्यता होती है उसको उसी के अनुसार फल देते हैं अब तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर तुम जानते हो भगवान ने तुम्हारे पैर में ही क्यों चुभाई काटे और उसको पैसों से भरी हुई बैक क्यों मिल सुनो तुमने पिछले जन्म में बहुत पाप किया था, इसलिए तुम्हारी आज मौत होने वाली थी, तुम बच गए क्योंकि तुम मंदिर गए थे, तुमने भगवान की पूजा की थी यही एक कारण है कि तुम्हारी मौत न होकर सिर्फ एक ही काट चुभा, अब तुम्हा जन्म में उसने कोई भी अच्छा काम नहीं किया, इसलिए पूर्वजन्म के फल के अनुसार उसको थोड़े पैसे ही मिले जबकि वो अर्बों की संपत्ती का मालिक बनने वाला था, भगवान को दोश देना छोड़ दो, अपने वर्तमान के समय का सदुप्योग करो, भवि गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, तो मित्रों अगर यह विडियो आपको पसंद आई हो, तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर करिए, और हाँ विडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद